आप क्या ऐसे फार्मूले अपनाएं जिससे आप अपने cibil score को आसानी से इंप्रूव कर सकें। आपका क्रेडिट स्कोर आता है तो उसको एक्सीलेंट रेटिंग कहते हैं। अगर आपको लोन दे दिया जाएगा तो क्या आप, बहुत सारे लोग होते हैं जिनकी कोई पास्ट क्रेडिट हिस्ट्री नहीं है, उन्होंने
Metta's Lifestyle presents world-class hygienic stainless steel modular kitchen, vanity and wardrobe, rust-free, termite-free with soundless technology.
Hi friends, हमें से हर व्यक्ति को अपनी लाइफ में कभी ना कभी फाइनेंस की ज़रूरत पड़ती है, चाहे वो बिजनेस की ग्रोथ के लिए हो, एक्सपेंशन के लिए हो या किसी और कारण के लिए हो। ऐसे में जब वो बैंक के पास लोन लेने के लिए जाता है तो बैंक उसको या तो लोन देने से मना कर देता है या हाई रेट ऑफ इंटरेस्ट पर उसको लेना पड़ता है। इसके पीछे कारण क्या है? इसके पीछे जो कारण है वो है cibil score. आज हम बात करेंगे कि कैसे आप अपने cibil score को मेंटेन कर सकते हैं ताकि बैंक आपको लोन देने से कभी भी मना ना करे, साथ ही साथ जो लोन भी आपको देना वो लो रेट ऑफ इंटरेस्ट पर दे। इस बात को समझने के लिए सबसे पहले हमें समझना पड़ेगा कि भाई ये cibil score होता क्या है। Credit information bureau India limited एक गवर्नमेंट की एक ऑर्गेनाइजेशन है जिसका काम है आपकी क्रेडिट रेटिंग को चेक करना। ये चेक करना है कि आपको जो लोन दिया जा रहा है वो कितना सिक्योर है और रिपेमेंट की कितनी संभावनाएं हैं और कितने रेट ऑफ इंटरेस्ट पर वो लोन दिया जाना चाहिए। तो यहाँ पर तीन चार तरह की कैटेगरीज होती हैं। सबसे पहली है पुअर कैटेगरी। अगर आपका क्रेडिट स्कोर 300 टू 550 के अंतर्गत आता है तो आपको पुअर रेटिंग दी जाती है। इसके अलावा अगर आपका क्रेडिट स्कोर 550 से लेकर 650 के बीच में आता है तो आपको एक एवरेज रेटिंग दी जाती है। इसके अलावा अगर आपके पास 650 से 750 के बीच में आपका क्रेडिट स्कोर आता है तो उसको बोलते हैं हम गुड रेटिंग। और इसके अलावा अगर 750 से 900 के बीच में आपका क्रेडिट स्कोर आता है तो उसको एक्सीलेंट रेटिंग कहते हैं। अब ये रेटिंग निर्धारित कैसे होती है ये समझना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि जब हमें पता ही नहीं होगा कि रेटिंग निकाली कैसे जानी है तो हम ये भी नहीं समझ पाएंगे कि हम इसको इम्प्रूव कैसे कर सकते हैं। तो आज हम बात करते हैं कैसे अपनी क्रेडिट रेटिंग को हम इम्प्रूव कर सकते हैं। देखिए, जब भी हम बैंक के पास लोन लेने के लिए जाते हैं, लोन हमें दो तरह से मिलते हैं, एक सिक्योर्ड लोन और दूसरा अनसिक्योर्ड लोन। हर वो लोन जिसमें बैंक के पास ये गारंटी होती है कि उसका पैसा हंड्रेड परसेंट वापस मिलेगा ही मिलेगा, उस लोन को सिक्योर्ड लोन कहते हैं। और बहुत सारे लोन ऐसे होते हैं जिसमें बैंक के पास ये गारंटी नहीं होती कि कहीं ऐसा ना हो कोई व्यक्ति लोन की ईएमआई देना बंद कर दे या लोन का रिपेमेंट ना करे, उसको अनसिक्योर्ड लोन कहते हैं। वो कुछ भी लोन हो सकता है, जैसे कार लोन एक तरह का सिक्योर्ड लोन है क्योंकि कार बैंक के पास एक तरह से एचपी पर होती है, वो कभी भी उसको रिसीव कर सकती है। होम लोन ये भी एक सिक्योर्ड लोन होता है। लेकिन पर्सनल लोन और बिजनेस लोन जो होते हैं ना, ये अनसिक्योर्ड लोन होते हैं। अब यहाँ पर जब भी कोई बैंक अनसिक्योर्ड या सिक्योर्ड लोन देता है तो वो आपकी क्रेडिट स्कोर रेटिंग चेक करता है। और क्रेडिट रेटिंग को चेक करने के लिए ना वो ये देखते हैं कि जो आपकी क्रेडिट रेटिंग है वो दो तरह की कैटेगरी में आते हैं। एक तो वो जिनकी ऑलरेडी क्रेडिट हिस्ट्री है, मतलब वो लोग जो ऑलरेडी बैंक से पहले लोन ले चुके हैं या credit card का इस्तेमाल करते हैं, और दूसरा जिनकी कोई क्रेडिट रेटिंग हिस्ट्री नहीं है, जिसके बारे में बैंक को पता ही नहीं है कि कभी ये व्यक्ति लोन लेगा तो कैसा इसका प्रभाव होने वाला है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं, अगर आपकी क्रेडिट हिस्ट्री है तो बैंक कैसे डिसाइड करेगा कि आप इनमें से poor condition, average condition, good condition या एक्सीलेंट कंडीशन में आते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले चेक करते हैं आपकी क्रेडिट हिस्ट्री क्या है। मतलब सबसे पहले देखते हैं कि आपकी जो रीपेमेंट है उसकी हिस्ट्री क्या है। आपने अगर bank se loan लिया है तो कब कब टाइम टू टाइम रीपेमेंट किया है, कब कब आपकी ईएमआई बाउंस हुई है। उसके अलावा क्रेडिट यूटिलाइजेशन रेशो क्या है। कुछ लोग ना credit card का इस्तेमाल करते हैं और credit card में जो उनको लिमिट दी गई होती है उसको हंड्रेड परसेंट यूटिलाइज कर लेते हैं। मैं मान लेता हूँ आपको एक लाख रुपए की लिमिट का credit card दिया हुआ है, अगर आप उसमें से फोर्टी थाउजेंड क्रेडिट यूज़ कर लेते हैं, इसका मतलब आप फोर्टी परसेंट अपने क्रेडिट लिमिट का यूटिलाइजेशन कर रहे हैं। और कुछ लोग तो हंड्रेड परसेंट तक यूज़ कर लेते हैं। तो आपका जो क्रेडिट रेशो होना चाहिए वो थर्टी परसेंट से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। एज ऑफ क्रेडिट हिस्ट्री, आप कितने समय से, ये एज का मतलब आपकी एज नहीं है, ये एज ऑफ क्रेडिट हिस्ट्री है कि आप कितने लंबे समय से क्रेडिट लेते आ रहे हैं, बैंक से कर्जा लेते आ रहे हैं और आपकी रिपेमेंट की पॉसिबिलिटीज़ क्या हैं। फ्रीक्वेंसी ऑफ न्यू लोन, आप कितनी जल्दी जल्दी नया लोन लेते हैं, इस पर भी निर्भर करता है कि आपका क्रेडिट स्कोर क्या होने वाला है। और टाइप ऑफ क्रेडिट यूज़, आप किस तरह के क्रेडिट का यूज़ करते हैं, जैसे क्या आप इलेक्ट्रॉनिक्स गैजेट्स को खरीदने के लिए आप credit card का इस्तेमाल कर रहे हैं, या कोई एसेट्स खरीदने के लिए आप इस्तेमाल कर रहे हैं, या लोन की रीपेमेंट के लिए आप credit card का इस्तेमाल कर रहे हैं। तो बहुत सारे ऐसे कारण हैं कि आप कैसे क्रेडिट को यूज़ कर रहे हैं, उसके आधार पर निर्धारित होता है कि आपका क्रेडिट रेशो, आपका जो रेटिंग है वो क्या होने वाला है। इसके अलावा नो क्रेडिट हिस्ट्री, बहुत सारे लोग होते हैं जिनकी कोई पास्ट क्रेडिट हिस्ट्री नहीं है, उन्होंने अपनी लाइफ में कभी ना तो credit card का इस्तेमाल किया है और ना ही किसी तरह का लोन लिया है। तो बैंक जब उनका स्कोर कैलकुलेट करता है तो उसको बहुत सारे तथ्यों के आधार पर कैलकुलेट करता है, जिसमें सबसे पहली चीज़ जो होती है वो होती है बैंकिंग हैबिट्स। आप देखिए जब आप लोन के लिए अप्लाई करते हैं वो कहते हैं अपनी छः महीने की बैंक स्टेटमेंट दें। वो छः महीने की बैंक स्टेटमेंट में देखते हैं आपकी बैंकिंग हैबिट्स क्या हैं, आप मंथली कितनी ट्रांजैक्शन कर रहे हैं, कितनी ट्रांजैक्शन इनवर्ड है, कितनी ट्रांजैक्शन आउटवर्ड है, कितनी चेक बाउंस हैं, कितने चेक आप टाइम टू टाइम पे कर रहे हैं, कितने बिल्स आप विद लेट पेमेंट कर रहे हैं, वो सारी चीज़ें होती हैं। आपकी आईटीआर, आपकी इनकम टैक्स रिटर्न भी देखते हैं कि आप कितना टैक्स पे करते हैं, उसमें आपकी इनकम कितनी है, कितना लोन आपके ऊपर है, और आपको अगर किसी तरह का सिक्योर्ड या अनसिक्योर्ड लोन अगर आपके पास नहीं है तो आप कितना लोन के लिए एलिजिबल हैं। आपकी आईटीआर से आपकी रीपेमेंट पॉसिबिलिटीज़ को चेक करते हैं। सेविंग एंड इन्वेस्टिंग हैबिट्स क्या हैं, आप कितना पैसा सेव करते हैं, कितना एफडी में रहता है, कितना बैंक में आपका पैसा रिजर्व पड़ा रहता है, बहुत सारी चीज़ें हैं जो यहाँ पर चेक की जाती हैं। इसके अलावा जॉब और बिजनेस का क्या प्रोफाइल है, जिस किस तरह के जॉब में या किस तरह के बिजनेस में आप हैं, ताकि आप लोन की रीपेमेंट कर पाएंगे या नहीं, उसी के आधार पर निर्धारित होगा कि आपकी रेटिंग क्या होने वाली है। रीपेमेंट पॉसिबिलिटीज़ क्या हैं, अगर बैंक आपको लोन दे दे, क्योंकि आपको पहले कभी कोई लोन नहीं दिया हुआ, आपकी कोई क्रेडिट हिस्ट्री नहीं है, अगर आपको लोन दे दिया जाएगा तो क्या आप उसकी रीपेमेंट करने में सक्षम होंगे। ये सारा ट्रैक रिकॉर्ड एक क्रेडिट स्कोर रेटिंग को चेक करने के लिए बैंक चेक करता है कि आपको वो लोन देगा या नहीं देगा। अब बात करते हैं कि अगर आप लोन लेना चाहते हैं, आपका कोई पास्ट परफॉर्मेंस भी है या पास्ट परफॉर्मेंस नहीं भी है, आप क्या ऐसे फार्मूले अपनाएं जिससे आप अपने cibil score को आसानी से इंप्रूव कर सकें। नंबर वन, अगर आप credit card का इस्तेमाल करते हैं तो credit utilization should not be more than thirty percent of your total limit. मान लीजिए एक लाख का आपका क्रेडिट लिमिट है तो आप कभी भी तीस हज़ार से ज़्यादा अपने एक credit card को इस्तेमाल ना करें। आप मल्टीपल कार्ड्स रख सकते हैं इसके लिए, है ना। और दूसरा, full payment before due date. अभी कुछ लोग क्या करते हैं कि जो credit card का जैसे टाइम आता है ना, तो वहाँ पर एक मिनिमम अमाउंट ड्यू होता है कि आप इतना अमाउंट पे कर दें तो आपका कोई एक्स्ट्रा चार्ज लगने वाला नहीं है, सिर्फ इंटरेस्ट लगेगा जितने दिन का आप उधार लेंगे। तो यहाँ पर आप क्या करें, सबसे पहले हमेशा ध्यान रखें जो आपका credit card है उसकी पूरी की पूरी पेमेंट बिफोर ड्यू डेट करें। ये बड़ा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है आपकी क्रेडिट रेटिंग को इंप्रूव करने में। Don't get unutilised unwanted credit card. अभी हम में से बहुत सारे लोग क्या करते हैं, जब एक credit card उनके पास होता है तो बैंक से उनको ऑफर आते रहते हैं, एसबीआई ने भी किया, आईसीआईसीआई बैंक ने किया, एचडीएफसी ने किया, जो भी बैंक के कॉल आते हैं credit card फ्री में बन रहा है, कहते हैं ठीक है बना दो एक credit card. आप अनवांटेड क्रेडिट कार्ड्स ना लें। और अनवांटेड क्रेडिट कार्ड्स का मतलब क्या है, जब आप उसको यूज़ ही नहीं कर रहे हैं तो वो एक तरह से आपके लिए अनवांटेड credit card है। जब आप ज़्यादा credit card लेने से अपनी रेटिंग को हमेशा घटाने पर लगे रहते हैं क्योंकि आप उसको यूज़ ही नहीं कर रहे हैं। Don't close your oldest credit card. अब कई बार क्या होता है, आपके पास बहुत पुराना एक कार्ड है, उसमें जो मिलने वाले बेनिफिट्स हैं या फैसिलिटीज़ हैं वो कम है, तो आप क्या करते हैं उस credit card को क्लोज करा देते हैं। आपने ओल्ड credit card को कभी क्लोज ना कराएं, उसको हमेशा अपने पास रखें, क्योंकि इससे ये पता लगता है कि आप कितने लंबे समय से आप credit card का इस्तेमाल कर रहे हैं और आपकी रीपेमेंट पॉसिबिलिटीज़ क्या हैं, आप कैसे कैसे कार्ड की पेमेंट करते हैं। Don't use credit card for credit card payment. अभी बहुत सारे लोग क्या करते हैं, दो तीन credit card ले लेते हैं, एक credit card की पेमेंट दूसरे credit card से कर देते हैं, उसकी पेमेंट तीसरे से कर देते हैं, तो वो एक साइक्लिक ऑर्डर में ऐसा रोटेशन चलाते रहते हैं जिससे आपका क्रेडिट स्कोर खराब हो जाता है। इसीलिए credit card की पेमेंट करने के लिए credit card का इस्तेमाल ना करें। इसके अलावा never let your EMI bounce. अगर आप बैंकिंग ट्रांजैक्शन कर रहे हैं, आप लोन के लिए अप्लाई कर रहे हैं, तो आपका cibil score डाउन हो जाएगा अगर आपकी किसी भी तरह से ईएमआई बाउंस हो जाती है। हमेशा ध्यान रखें आप अपनी ईएमआईज को टाइम टू टाइम पे करें ताकि आपका cibil score मेंटेन रहे। उसके अलावा never let your cheque bounce. आप अपने चेक को भी बाउंस मत होने दें। आपने किसी को चेक इशू किया, वो चेक बाउंस हो जाता है, इसका मतलब आपकी जो पेमेंट हिस्ट्री है वो ये बताती है कि आप पेमेंट को फ्रीक्वेंटली पे करने में सक्षम नहीं हैं, जिसकी वजह से आपका चेक बाउंस हो गया है। अगर आपका चेक बार बार बाउंस होता है तो आपका cibil score डाउन होता है और आपकी बैंकिंग स्टेटमेंट में ये शो होता है। इसीलिए आप अपने चेक को बाउंस ना होने दें, हमेशा इतना अमाउंट बैलेंस ज़रूर मेंटेन करें कि आप अपने चेक की रिपेमेंट कर सकें। दूसरा, बैंक का ना एक मिनिमम अमाउंट बैलेंस होता है कि भाई आप मिनिमम बैंक में इतना एवरेज बैलेंस रखेंगे, तो वो अमाउंट भी हमेशा मेंटेन करें। अगर बैंक के चार्जेस केवल इस वजह से लग रहे हैं कि आप मिनिमम अमाउंट मेंटेन नहीं कर रहे हैं, तो इससे भी आपका क्रेडिट स्कोर डाउन होता है। ये जो पॉइंट्स मैंने आपको बताए हैं, अगर आप इसको इंप्रूव करते हैं, आप इन बातों का ध्यान रखते हैं, तो आप बहुत आसानी से पुअर से एक्सीलेंट क्रेडिट रेटिंग तक जा सकते हैं। इसके अलावा क्रेडिट रेटिंग को लेकर, बैंक लोन को लेकर यदि आपके मन में कोई भी प्रश्न है तो हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताएं। और कोई भी इंफॉर्मेटिव वीडियो मिस ना हो उसके लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। स्वस्थ रहें, मस्त रहें। मैं Dr. Amit Maheshwari आपके सुनहरे भविष्य की कामना करता हूं। जय हिंद, जय भारत।